Hello traders, welcome to Trendline Stocks. और देखिए आज है 14 जुलाई 2020 और एक इंपॉर्टेंट न्यूज आपके सामने लेके आ रहा हूं इस वीडियो के अंदर। क्लैरिएंट केमिकल से रिलेटेड ये खबर है। देखिए आप जैसे कि देख पा रहे हैं थंबनेल में भी क्लैरिएंट केमिकल्स लिमिटेड ने एक सौ चालीस रुपए का स्पेशल dividend अनाउंस किया है। यहाँ पर एक सौ चालीस रुपए पर शेयर का, जी हाँ, बहुत ही भारी भरकम ये स्पेशल dividend है जो क्लैरिएंट केमिकल्स की तरफ से अनाउंस किया गया है। वो भी मैं अभी आपको नोट कॉपी दिखाऊंगा उसकी, लेकिन इंपैक्ट क्या पड़ा है उसका वो जान लेते हैं। एकदम से बहुत ही ज्यादा तेजी देखी गई है क्लैरिएंट केमिकल्स के स्टॉक में और यहां पर अपने पिछले कई सालों के रिकॉर्ड तोड़कर यहां पर वॉल्यूम्स दिखाई दे रहे हैं। लोग जमकर खरीदारी कर रहे हैं। कल भी यहां पर सर्किट लगे, लगा था और आज भी इसने 52 वीक्स नया हाई बनाया छह सौ आठ रुपए का। देखिए यहां पर इंपॉर्टेंट क्या है देखने वाली चीज कि यहां पर एक सौ चालीस रुपए पर शेयर का dividend पाने के लिए जो RECORD DATE है वो 18 जुलाई 2020 है। इसलिए लोग यहां पर जमकर खरीदारी कर रहे हैं कि RECORD DATE तक उनके पास में उनके, अ, डीमैट अकाउंट में वो स्टॉक आ जाए। अच्छी चीज है, सारी चीज बहुत अच्छी बात है, लेकिन देखिए ये स्टॉक ने बहुत हाई जंप लिया है पिछले दो दिन के अंदर जब से न्यूज आई है। और यहां पर मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि ये सिर्फ और सिर्फ dividend के इंपैक्ट की वजह से, dividend न्यूज के इंपैक्ट की वजह से यहां पर इतनी जबरदस्त खरीदारी हो रही है। जैसे ही देखिए 16 तारीख आएगी, 16 के बाद में अगर आप परचेज करेंगे तो RECORD DATE तक आपके पास में वो स्टॉक नहीं हो पाएगा। तो 16 तारीख के बाद में ये स्टॉक यहां से गिरने का मूव दिखा सकता है और यहां पर लोअर सर्किट्स लगते हुए आपको दिखाई दे सकते हैं। तो देखिए मैं सिर्फ आपसे यही चीज कहना चाह रहा हूं कि एक्सेसिव dividend पाने के लिए आप अपना नुकसान ना कर बैठे, इसलिए बहुत सोच समझ के ही पोजीशंस बनाएं, क्योंकि जब लोअर सर्किट्स लगेगा तो आप फिर ट्रैप होते हुए नजर आएंगे और यहां पर अपनी पोजीशन को एग्जिट भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आज की तारीख में जो इसका रेट है वो बहुत ही ज्यादा ऊपर हो चुका है। देखिए यहां पर मैं आपको बता दूं कि जो, अ, इन्फोसिस के को-फाउंडर हैं नंदन नीलेकानी जी, उनकी भी फैमिली ने अपने 6 लाख शेयर से ज्यादा शेयर यहां पर ऑफलोड कर दिए हैं इस कंपनी के अंदर, क्योंकि एकदम से बहुत ही ज्यादा राइज मिला है। और शायद मुझे ऐसा लगता है कि उनके जो शेयर उन्होंने बेचे हैं कल यहां पर BULK डील के थ्रू ओपन मार्केट में, शायद यही रीजन उनका कहीं ना कहीं रहा होगा कि यहां पर अब BULK बाइंग देखी जाएगी और उसके बाद में RECORD DATE के बाद में यहां पर एक गिरावट आ सकती है। तो चलिए आपको भी सबसे पहले वो आर्टिकल दिखाता हूं और फिर चार्ट्स के ऊपर आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि किस तरीके से यहां पर वॉल्यूम्स बढ़ते जा रहे हैं। देखिए पहले यहां पर मैं आपको ये आर्टिकल दिखा देता हूं, क्या है ये मनी कंट्रोल की साइट पर, Nandan Nilekani's family offload share in Clariant Chemicals, ठीक है ना। उसके बाद में मैं आपको दिखाता हूं कितने उन्होंने शेयर ऑफलोड करे हैं और कब किए हैं। तो यहां पर देखिए क्लियरली मेंशन है जुलाई थर्टींथ को, यानी कि कल उन्होंने two point six seven percent, two point six परसेंट इक्विटी स्टेक जो था उनका इस केमिकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में, वो उन्होंने ओपन मार्केट ट्रांजैक्शंस के थ्रू यहाँ पर सेल ऑफ कर दिया है। चलिए आगे लेके चलता हूँ। देखिए यहाँ पर अगर आप पढ़ेंगे तो यहाँ पर नंदन नीलेकानीज जो फैमिली है उन्होंने उनकी सारी डिटेल्स दी हुई हैं कि कितने कितने शेयर्स किस किस भाव पर उन्होंने यहाँ पर ऑफलोड किए हैं as per the bulk deal data available on the National Stock Exchange showed. तो इन टोटल अगर मैं आपको बताऊं तो छह लाख अट्ठारह हजार से ज्यादा शेयर्स उन्होंने यहाँ पर बेच दिए हैं, जो लगभग देखिए 2.67% का स्टेक रखते थे यहाँ पर क्लेरियंट केमिकल्स के अंदर। देखिए यहाँ पर क्लियरली ये चीज लिखा है, the Switzerland based speciality chemicals manufacturing company share price was locked in at rupees five eighty three point five five, the 20% upper circuit limit. ये कल की यहाँ पर बात बताई जा रही है। कल यहाँ पर 20% का अपर सर्किट था, आज यहाँ पर 10% का अपर सर्किट है और कल पांच सौ तिरासी रुपए पचपन पैसे पर लॉक हो गया था 20% के अपर सर्किट के बाद में, केवल इस न्यूज के चलते। After the announcement of a special dividend of rupees 140 per share on July thirtieth. तो ये न्यूज बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ निकल के आ रही है। देखिए ये वो आर्टिकल है इलेवेंथ जुलाई 2020 का जो मैं आपको बता रहा था, क्लैरियंट की तरफ से ये आया था, आउटकम ऑफ बोर्ड मीटिंग, जिसके अंदर इन्होंने आ, कहा है कि देखिए payment of a special interim dividend on equity shares at the rate 140 per share, that is 1400% of the paid up equity share capital of the company for the financial year 2021. उसके बाद में the special interim dividend shall be paid on और जुलाई आफ्टर नाइनटीन्थ 2020, यानी कि बिल्कुल नजदीक है, 19 तारीख को ही ये उसको पे ऑफ कर देंगे या उसके बाद उसको पे ऑफ कर देंगे। अब देखिए जैसे कि आप जानते हैं कि RECORD DATE एक इंपॉर्टेंट डेट होती है किसी भी स्टॉक में dividend लेने के लिए। RECORD DATE को आपके पास में, आपके डीमेट में वो स्टॉक होने चाहिए अगर आप dividend के लिए एलिजिबिलिटी चाहते हैं। तो देखिए इन्होंने फिक्स करी है eighteenth July 2020 as the record date for the purpose of payment of special interim dividend, यानी कि ये जो डेट मैं आपको बता रहा हूँ एटीन्थ, ये है सैटरडे की डेट, यानी कि सैटरडे को रहेगी छुट्टी। और इंडिया में टी प्लस टू के हिसाब से सेटलमेंट होता है, आपको पता होगा, यानी कि ट्रेडिंग डे उसके बाद में 2 दिन, यानी कि अगर आपको 18 तारीख को अपने डीमेट अकाउंट में वो स्टॉक्स चाहिए क्लैरियंट केमिकल्स के, तो बेसिकली 17 तारीख को ही वो स्टॉक आपके डीमेट अकाउंट में आ जाने चाहिए। तो 17 तारीख को परचेज करने के लिए आपको अगर टी प्लस टू के हिसाब से चलना है तो 15 तारीख यानी कि कल की डेट लास्ट डेट है जिसके तहत आपको परचेज करना पड़ेगा स्टॉक्स, और उसके ही बिहाफ पे आपको एक सौ चालीस रुपए पर शेयर का dividend यहाँ पर मिलेगा। एनएसई की डेटा पे देखिए क्लैरियंट केमिकल लिमिटेड का मैं बता देता हूँ, अभी हाल ही में 591.95 इसका प्राइस चल रहा है, लगभग 1.79% ये ऊपर है और आज इसने 608 रुपए का नया 52 वीक हाई लगाया है। ये देखिए ग्रीन मार्क यहाँ पर यही शो कर रहा है 14 जुलाई को। अब अगर आप देखें 52 वीक लो है इसका एक सौ रुपए पच्चीस पैसे का, जो 23 मार्च 2020 को इसने लगाया था। यानी कि यहाँ से लगभग तीन गुना ये स्टॉक हो गया है, तीन गुना। और इसके अंदर भी देखिए जो सबसे ज्यादा उछाल आया है वो भी दो तीन दिन के अंदर ही आया है। इसका जो अपर सर्किट है वो 639.70 पे लगाया है 10% के ऊपर, और लोअर सर्किट जो आज दिखाई दे रहा है 523.40 के ऊपर इसका लोअर सर्किट लगाया है। सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशंस आपको दिखाता हूं। देखिए इसको रिफ्रेश कर देता हूं, शायद ये 12 बजे के बाद का हमें डेटा यहाँ पर दिखा दे। जी हाँ, एक बजे तक का डेटा आपके सामने है। बाईस लाख बीस हजार तिरासी शेयरों के अंदर क्वांटिटी ट्रेड हो चुकी है। डिलीवरी है छह लाख इकहत्तर हजार चार सौ तिरासी शेयरों में, जिसके हिसाब से परसेंटेज निकल के आ रही है तीस परसेंट से ज्यादा की डिलीवरी। तो डिलीवरी परसेंटेज 30.25% है, ये अभी स्टेट्स दिखा रहे हैं हमें एनएसई की साइट पर। तो अब मैं आपको इसके एक बार देखिए चार्ट पर लेके चलता हूं, वहां पर समझने की कोशिश करेंगे। तो ये देखिए वन डे की सेटिंग पर मैंने लगाया है ये कैंडलस्टिक चार्ट, और अब अगर आप देखें कितना जबरदस्त यहाँ पर गैप अप ओपनिंग मिली है इसको मंडे को, यानी कि कल के दिन। यहाँ पर इसका जो क्लोजिंग प्राइस था लास्ट ट्रेडिंग सेशन फ्राइडे में 485 का था, और इसका जो कल का यानी कि मंडे का क्लोजिंग था वो था लगभग यहाँ पर 582, 583 के आसपास। तो बहुत जबरदस्त यहाँ पर एक मूव इसने दिखाया है। और उसके बाद में आज भी वापस से देखिए इसने 608 रुपए तक का इसने हाई लगाया है। तो ये जो मूव है देखिए ये सिर्फ और सिर्फ इसी बेसिस के ऊपर है कि यहाँ पर बहुत स्पेशल बड़े dividend का एक अनाउंसमेंट हुआ है। हालांकि इनके जो रिजल्ट्स हैं फाइनेंशियल रिजल्ट, उसके अंदर इनको काफी अच्छा मुनाफा हुआ था 2020 में। अगर ईयरली स्टैंड अलोन बेसिस की बात करूं तो लगभग इक्यावन परसेंट, इक्यावन करोड़ का इनका प्रॉफिट भी था, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। लेकिन देखिए उसका एक असर ना ऑर्गेनिकली होना चाहिए बेसिकली, ऐसा नहीं होना चाहिए कि इतनी ज़बरदस्त बाइंग इस स्टॉक में आ जाए और यहाँ पर लोग वो फंसते हुए दिखाई दें। क्यों? क्योंकि वो रीज़न मैं आपको बताता हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर देखने वाला। तो देखिए अगर आप इनको इस लेवल्स के ऊपर बाय करते हैं जो लगभग छह सौ रुपये के आसपास यहाँ पर अभी दिखाई दे रहा है, और ये लेवल्स आए क्यों हैं? केवल और केवल स्पेशल dividend की वजह से। अगर ये यहाँ से गिरता है, क्योंकि मैंने आपको बताया 15 तारीख के बाद में ये गिर सकता है, काफी ज्यादा हाई प्रोबेबिलिटी है इसको गिरने की। तो यहां से गिरने के बाद में इसमें हर दिन 10-10% के लोअर सर्किट्स आपको दिखाई देंगे। तो अगर आपने इतने हाई लेवल्स के ऊपर इसमें पोजीशंस बना ली और फिर यहाँ पर हर दिन लोअर सर्किट्स लगते चले गए, तो आपको ये स्टॉक निकलने का भी मौका नहीं देगा और आप ट्रैप हो जाएंगे। तो कहीं ऐसा ना हो कि आप एक सौ चालीस रुपए पर शेयर के चक्कर में इसके अंदर पोजीशन बनाएं और आपको उससे ज्यादा का लॉस हो जाए। तो ये चीज बहुत ध्यान में रखने वाली है। इसको मैं एक चीज से और प्रूव करने की कोशिश करूंगा। देखिए वॉल्यूम्स मैं आपको दिखाता हूं थोड़ा जूम करके। तो आप देखिए वॉल्यूम के अंदर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर लगभग 47 लाख शेयरों के अंदर कल यहाँ पर ट्रेडिंग हुई है और आज अभी तक लगभग लगभग दो बीस लाख से ज्यादा शेयरों के अंदर यहाँ ट्रेडिंग हो चुकी है। ये अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है नोटिस करने की। क्यों? क्योंकि अगर इससे पहले आप इसके इतिहास में नजर डालें, पीछे की तरफ देखिए, अगर आप देखें यहाँ पर कहीं पर भी इतनी बड़ी बाइंग यहाँ पर आपको नहीं नजर आ रही है, ट्रेडिंग आपको नहीं नजर आ रही है। यहाँ देखिए बार्स कितने छोटे-छोटे बनते हुए दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पर अचानक इतना बड़ा एक यहाँ पर बुर्ज खलीफा जैसा यहाँ पर बार आपको दिखाई दे रहा है। तो ये देखिए, ये क्लियर इंडिकेशन है कि यहाँ पर बेसिकली सिर्फ और सिर्फ एक न्यूज का असर है जो यहाँ पर प्ले कर रही है और इसके बाद में जब ये इसका इंपैक्ट खत्म हो जाएगा यहाँ पर लोअर सर्किट्स लगते हुए दिखाई दे सकते हैं। ये हो गया हमारा पहला पॉइंट इस बात को प्रूव करने के लिए। सेकंड पॉइंट पॉइंट पर हम लोग आते हैं। देखिए आरएसआई से हम लोग इसको चेक करते हैं। रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स एक बहुत अच्छा टेक्निकल इंडिकेटर है, इसको आप जरूर देखा कीजिए। मैं डिटेल में इसके ऊपर वीडियो भी बना रखी है, अगर आपको इसको सीखना है तो मैं ऊपर उसमें लिंक दे देता हूँ i button में, वहां पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। अगर आप अभी इसको देखें कि देखिए अपने ओवर वैल्यूड जोन के अंदर यहाँ पर फ्लोट कर रहा है और बहुत ही ज्यादा एक्साइटिंग मोड में दिखाई दे रहा है। आरएसआई 70 पॉइंट से लेकर ऊपर जितना भी होता है देखिए वो ओवर वैल्यूड जोन होता है और ये 90 पॉइंट्स के ऊपर यहाँ पर फ्लोट करता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर बहुत ही ज्यादा BULK बाइंग हो चुकी है, यहाँ पर बहुत ज्यादा मैं कहूँ तो ओवर बाइंग हो चुकी है और इस जोन के बाद में एक एक्सपेक्टेशन यही लगाई जाती है कि यहाँ से स्टॉक गिर सकता है। तो देखिए ये स्टॉक यहाँ से गिरे और आप इसमें अगर अभी पोजीशन बनाएं तो आप बिल्कुल फंस जाएंगे, ये मेरा कहना यहाँ पर है। तो दोनों ही तरीके से अगर देखा जाए तो देखिए वॉल्यूम के बेसिस पर भी आप देखें, आरएसआई के बेसिस पर भी आप देखें, यहाँ पर हर तरीके से यही चीज दिखाई दे रही है कि ये स्टॉक अभी बहुत ज्यादा ओवर वैल्यूड है और यहाँ से इसके गिरने के पूरे पूरे चांसेस नजर आ रहे हैं। केवल कल भी इसमें बाइंग देखने को मिलेगी क्योंकि कल भी यहाँ पर बेसिकली लास्ट डेट है RECORD DATE के लिए, तो कल यहाँ बाइंग मिलेगी, लेकिन 16 तारीख से आप यहाँ पर एक लोअर सर्किट भी देख सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है। तो इसके अंदर बाइंग ना करें अभी, ये आपको फंसने वाले लेवल्स दिखाई दे रहे हैं क्योंकि अगर इसके अंदर लोअर सर्किट लगता है तो आप हर दिन फंसते चले जाएंगे और अपनी पोजीशंस को एग्जिट नहीं कर पाएंगे। लोअर लेवल्स आपको दिखाता हूं, देखिए 23 मार्च को इसने लोअर लेवल्स जो लगाए थे 185 रुपीस के आसपास, वो ये यहां से लेके और यहां तक अगर आप देखें अभी तक लगभग 3 गुना के यहां पर इसने रिटर्न्स दिए हैं। दो सौ रुपए का शेयर छह सौ रुपए हो जाता है 3 महीने के अंदर। समझ में आती है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन देखिए एकदम से जो मूव आया है यहाँ पर सौ डेढ़ सौ रुपए का, ये एक फंसने वाले लेवल्स यहाँ पर दिखाई देते हैं। CLARIANT CHEMICALS वैसे काफी अच्छी कंपनी है, प्रॉफिट इन्होंने यहाँ पर पोस्ट किया है अपना, लेकिन इन लेवल्स के ऊपर मैं आपको सजेशन नहीं दूंगा इसको बाय करने का। इसको कूल ऑफ होने दीजिए, देखिए इसका जो dividend इंपैक्ट है उसको खत्म होने दीजिए, उसके बाद जिस लेवल पे सेटल होगा उस लेवल पे वापस से टेक्निकल्स को स्टडी करते हुए इसके अंदर हम लोग पोजीशंस बना सकते हैं। तो ये मेरी राय होगी आप। तो देखिए ये वीडियो था मेरा पूरा क्लैरियंट केमिकल के ऊपर। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको कैसे लगी, प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। मैं मिलूंगा आपसे एक नए वीडियो में नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you, जय हिंद।